हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Defence Tutor के इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन navy एमआर के रिगार्डिंग प्रैक्टिस सेट नंबर टू को। यह प्रैक्टिस सेट्स आपका मैथ्स स्पेशल होगा, यानी आपको मैथ्स से रिलेटेड क्वेश्चंस इस प्रैक्टिस सेट्स में करवाए जाएंगे। प्रैक्टिस सेट नंबर वन में हमने आपको जीके जीएस के रिगार्डिंग क्वेश्चंस करवाया है, तो आप अगर उसे नहीं देखे हैं तो जाकर आप उसे playlist से देख सकते हैं। आपके लिए हमने playlist बना देंगे, आप उन सभी playlist से आपके सारे एमआर के प्रैक्टिस सेट्स होंगे उस playlist में दिए जाएंगे। प्रैक्टिस सेट्स कंबाइन चलेंगे, इसी प्रकार सभी जीके जीएस मैथमेटिक्स सभी के सॉरी सभी के कंबाइंड प्रैक्टिस से चलते रहेंगे ताकि आपको एक साथ सभी चीज़ क्लियर होते चले। इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए जाएंगे, उस लिंक पर क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर सिंपली आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएंगे। आपको डायरेक्टली टेलीग्राम चैनल पर ही पीडीएफ के लिंक प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो आइए बढ़ते हैं अपने वीडियो लेक्चर्स की ओर। पहला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है कि यदि four to the power b minus four to the power b minus one is equal to twenty four, तो two b to the power b का मान क्या होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन लिखा गया कि यदि if four to the power b minus four to the power b minus one is equal to twenty four, तो two b to the power b का वैल्यू क्या होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर हम बी का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं तो हमें पता चल पाएगा कि two b to the power b का वैल्यू क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, उसको सॉल्व करेंगे। Four to the power b minus four to the power b minus one is equal to क्या है, ट्वेंटी फोर है। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, four to the power b को कॉमन लेंगे, तो यहाँ पे बचेगा हमें one minus one upon four, ठीक है, is equal to twenty four. ठीक है, ठीक है, तो क्या हो गया यहाँ पे four to the power b हमने कॉमन ले लिया, तो one minus one upon four is equal to twenty four यहाँ पे हो गया। फिर क्या करना है हमें, यहाँ पे करेंगे इसको हम सॉल्व, तो four to the power sorry four to the power b यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ पे आपका हो जाएगा फोर में से वन गया तो three by four is equal to twenty four. तो four to the power b is equal to कितना हो गया, twenty four into four upon three, तो थ्री एट जा ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो four to the power b is equal to क्या हो जाएगा, ये two to the power three लिखा जाएगा और यहाँ पे आप टू का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो ये आपका हो गया two to the power five और इसको आप two to the power two भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि बेस अगर सेम है तो पावर कॉमन हो जाते हैं, तो टू बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो बी का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, फाइव बाई टू हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आपको क्या निकालना है, यहाँ पे आपको निकालना है two b to the power b का वैल्यू, ना कि आपको बी का वैल्यू निकालना है। तो जब हम बी का वैल्यू निकल चुका है तो हम two to the power sorry two b to the power b का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो देखिए कैसे फाइंड करते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे हम two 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 b to the power b, चलिए यहाँ पे नहीं लिखते हैं, नीचे लिखते हैं two two b to the power b, यानी टू इंटू बी का वैल्यू क्या है फाइव बाई टू और उस पर पावर क्या है फाइव बाई टू। तो ये टू से टू से टू कट गया, तो यहाँ पे वैल्यू हो गया five to the power five to the power five by two. ठीक है, तो five to the power five by two को अगर आप निकालिएगा तो ये कितना निकलेगा आपका, तो ये आपका हो जाएगा पच्चीस रूट पाँच, क्या हो जाएगा पच्चीस रूट पाँच हो जाएगा। आंसर मैच करेंगे, option number B is the correct answer. Simple question था यहाँ पे, सिंपल यहाँ पे क्या करना था आपको, four to the power b common लेना था और उसको सॉल्व करना था और यहाँ से बी का वैल्यू फाइंड करना था। जैसे आपको बी का वैल्यू वैल्यू निकलेगा आप इसमें वैल्यू पुट कर देंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। यहाँ पे लिखा गया है कि सरल कीजिए, यानी आपको सिंप्लीफाई करना है गिवन वैल्यू को। यहाँ पे है zero point eight seven तो पावर क्या है, क्यूब है, plus zero point one three to the power क्या है, क्यूब है, अपॉन क्या है, जीरो पॉइंट एट सेवन का square plus zero point one three का square minus zero point eight seven into zero point one three, ठीक है, यही है। आप इसको, इसको सिंपल जो मेथड होते हैं, अगर इसका क्यूबिंग करके, इसका क्यूबिंग करके और यहाँ पे जो भी दिए गए हैं उसको अगर ऐसे करके सॉल्व करेंगे तो आप इसको बिल्कुल बना पाइएगा। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, इसमें आपका समय बहुत बर्बाद होगा। लेकिन आप अगर इसको थोड़ा सा अच्छे से एक प्रॉपर फार्मूला बेस्ड इस पर बनाइएगा, यानी प्रॉपर एक अच्छे से अप्रोच लेकर बनाइएगा, तो इसको आपको क्या लगेगा, बहुत ही कम समय लगेगा इसको बनाने में। अब देखिए यहाँ पे जो हमारा अप्रोच रहेगा उसको थोड़ा सा देखिएगा, याद रखिएगा यहाँ पे हम आपको नोट करके ही लिखवा देते हैं ताकि क्या हो, आपको आने वाले समय में जब भी ऐसे क्वेश्चन दिया जाए तो आप क्या करें, उसे समझ सके, ठीक है। तो नोट करके यहाँ पे लिख लीजिएगा, मार्कर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। चलिए नोट करके लिखिएगा यहाँ पे कि अगर A cube plus B cube रहे अपॉन क्या रहे, A square plus B square minus A B, इस प्रकार का आपको अगर फॉर्मेट दिया रहे तो आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे कर सकते हैं कि A cube plus B cube का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये होता है आपका ए प्लस बी इंटू में A square plus B square minus A B, ठीक है, अपॉन क्या हो जाता है आपका A square plus B square minus A B, ठीक है। यहाँ से ये दोनों टर्म कट जाएंगे और यहाँ पे वैल्यू हो जाता है आपका ए प्लस बी, ठीक है। तो जब भी इस प्रकार के फॉर्मेट आपको दिखे तो आप यहाँ पे सिंपल ए प्लस बी कर दीजिएगा, आपका आंसर बिल्कुल आएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर हम इसको 0.87 को क्या मानते हैं, अगर हम ए मानते हैं, और 0.13 को क्या मानते हैं, अगर हम बी मानते हैं, ठीक है। तो अगर हम मानते हैं A is equal to zero point eight seven और बी इज इक्वल टू मानते हैं 0.13, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका ए क्यू हो गया और ये क्या हो गया, प्लस में बी क्यू हो गया। यहाँ पे A square plus B square और माइनस में ए इंटू बी, ठीक है। तो देख सकते हैं ये सेम इसी फॉर्मेट पे है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए प्लस बी हो जाएगा, यानी आपको इन दोनों को ऐड कर लेंगे, आपका वही आंसर आ जाएगा। तो ए प्लस बी हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, तो ये आपका हो जाएगा zero point eight seven upon sorry plus में जीरो पॉइंट वन थ्री, ठीक है। तो zero point eight seven plus zero point one three square करेंगे तो वैल्यू कितना आएगा, वन के बराबर आएगा। तो आंसर इसका कितना हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा वन, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा है, A is the correct answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री है। यहाँ पे लिखा गया है कि 2.4, 0.36 और 7.2 का आपको एलसीएम बताना है, सॉरी एचसीएफ बताना है। Find the HCF of 2.4, 0.36 and 7.2, ठीक है। इसे क्या करना है, आपको एचसीएफ बताना है। तो इसके आप एचसीएफ को कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है, इसके एचसीएफ को आप कैसे फाइंड कीजिएगा बताइए। तो देखिए यहाँ पे है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको लिखेंगे। यहाँ पे है 2.4, हम इसको 2.40 भी लिख सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। 2.4 को आप 2.40 भी लिखिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इसको थोड़ा सा अच्छे से इसको अगर क्या कीजिएगा, इसको थोड़ा सा तोड़ कर लिखिएगा तो कैसे लिख सकते हैं आप इसको, तो 240 बटे आप इसे 100 लिख सकते हैं। कैसे हमने 100 लिखा, ये पॉइंट को हमने उतार दिया, ऊपर हटा दिया, ये क्या हो गया नीचे, इसका दो जीरो नीचे आ गया। तो इस कारण से आप इसको 2.40 को आप 240 बटे 100 लिख सकते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से आप ये जो आपका कहाँ गया 0.36 है, इसको आप क्या लिखिएगा, छत्तीस बटे सौ, और उसी प्रकार से सेवन पॉइंट टू को आप क्या लिखिएगा, सेवन सात सौ बीस बटे सौ। आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, सेवन पॉइंट टू को आप सेवन पॉइंट टू जीरो भी लिख सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें तीन वैल्यू मिल चुका। अब देखिए पॉइंट का आप एच सी एफ नहीं निकाल पाइएगा, ये आपको पता है कि पॉइंट का एच सी एफ आपको निकालने में प्रॉब्लम होगा, प्रॉब्लम होगा और आप उसको निकाल भी नहीं पाइएगा, ठीक है, जल्दी। लेकिन आपको ये, इस जो आपके वैल्यू है, अब ये वैल्यू क्या आप इसको क्या कर सकते हैं, इसके आप एच सी एफ को फाइंड कर सकते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि सभी में हंड्रेड से क्या है, डिवाइड है, सभी में हंड्रेड से डिवाइड है, तो हमें हंड्रेड लेने की जरूरत नहीं है। अगर हम सभी में हंड्रेड को हटा भी देते हैं और बाद में हम डायरेक्टली जो हमारा एच सी एफ आएगा उसको क्या करेंगे, हम सौ से भाग कर देंगे तो हमारा एच सी एफ पता चल पाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपल इस सौ को भूल जाना है थोड़ी देर के लिए, और आपके पास जो नंबर बच जाते हैं, कौन से कौन से नंबर, दो सौ चालीस नंबर बच जाते हैं, एक तीन सौ सॉरी एक छत्तीस बच जाता है, और दूसरा क्या बच जाता है आपका, और एक बच जाता है आपका सात सौ बीस। आप इसके क्या कीजिए, एच सी एफ को फाइंड कीजिए, ठीक है। इसके एच सी एफ को कैसे फाइंड करेंगे, तो सबसे पहले छोटा वाला नंबर लेंगे और उसको क्या करेंगे, उससे छोटा वाले नंबर, उससे बड़े वाले नंबर को उसको भाग देंगे, यानी छत्तीस को लिया हमने और उसको क्या किया, दो सौ चालीस से भाग दिया, ठीक है। तो छत्तीस को दो सौ चालीस से भाग देंगे तो सिक्स टाइम्स कटेगा कितना, दो सौ सोलह, और यहाँ पे कट के कितना आएगा, चौबीस आ जाएगा, ठीक है। चौबीस को फिर क्या करेंगे हम, छत्तीस यहाँ पे उतारेंगे और इसको तब भाग देंगे, तो छत्तीस को एक टाइम्स कट, एक टाइम लगाएंगे तो ये कितना चौबीस हो जाएगा, और यहाँ पे आपका वैल्यू आ जाएगा कितना, बारह, ठीक है। फिर बारह को यहाँ पे लिख के चौबीस उतारेंगे, तो यहाँ पे लिख देते हैं बारह को लिखेंगे यहाँ पे, और ऊपर से जो वैल्यू होता है, ये जो होता है वैल्यू, ये नीचे इस यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। तो बारह को यहाँ पे लिखा हमने, चौबीस यहाँ पे आ गया, तो बारह दूना चौबीस, ये क्या हो गया आपका, कट गया, ठीक है। तो यहाँ पे हमें वैल्यू क्या मिला, यहाँ पे हमें वैल्यू मिला आपका बारह, ठीक है। फिर क्या करेंगे हम, इस बारह को लिखेंगे, ठीक है, इस बारह को लिखेंगे और बचे हुए नंबर को क्या करेंगे, इसे हम एच सी एफ लगाएंगे। तो बारह को हमने लिखा, बचा हुआ नंबर क्या है, सात सौ बीस है, उसको हम एच सी एफ देंगे। एच सी एफ आपको निकालने आता होगा, बस उसी प्रोसेस को हम कर रहे हैं। तो इसको क्या लगाएंगे, छः टाइम्स लगाएंगे तो कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा, और ये आपका कट जाएगा, जीरो है तो यहाँ पे जीरो उतर जाएगा, ठीक है। तो हमारा एच सी एफ कितना निकल गया, हमारा एच सी एफ निकल गया, एच सी एफ इक्वल टू कितना निकल गया, ट्वेल्व निकल गया। लेकिन यह ट्वेल्व तो होगा नहीं, क्यों ट्वेल्व नहीं होगा, क्योंकि हमने यहाँ पे सौ से भाग दिया गया है, तो इस सौ को यहाँ पे हमें यहाँ पे भी सौ से भाग देना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, बारह बटे हमने सौ कर दिया, तो इसका वैल्यू कितना निकल गया, जीरो पॉइंट वन टू निकल गया। आंसर मैच कर लेंगे, option number D is the correct answer, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ की ओर। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, पॉइंट वाले एलसीएम को इसी प्रकार से निकालते हैं, हमने आपको सिखाया है, सो आप इसको याद रखिएगा, इसी प्रोसेस को लगाइएगा, बिल्कुल कम समय में आप एलसीएम को, सॉरी एचसीएफ को फाइंड कर पाइएगा, ठीक है। अब चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की ओर। नंबर फोर्थ में पढ़िएगा क्या लिखा गया है, एक by travelling at a speed of 28.5 kilometre per hour, how much distance will be will a man cover in three hour forty eight minutes. तो ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको डिस्टेंस निकालना है, ठीक है। एक आदमी जो है वो 28.5 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रहा है, 28 किलोमीटर पर आवर के घंटे से क्या चल, क्या कर रहा है वो आपके चल रहा है, और पूछा जा रहा है आपसे कि वो आदमी के द्वारा तीन आवर अड़तालीस मिनट में कितना डिस्टेंस ट्रेवल हो पाएगा, ठीक है। तो डिस्टेंस इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम, ठीक है।
स्पीड इंटू टाइम होता है। अब देखिए यहाँ पे आप समय हमेशा इसको बनाने से पहले आप क्या कीजिए, सबसे पहले चेक कीजिए कि आपका ऑप्शन जो है वो किस यूनिट में दिया गया है। ऑप्शन आपका किलोमीटर में दिया गया है तो आपको चेंज करने की यहाँ पे कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आपको ऑप्शन मीटर में दिया रहता तब आप किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में आप चेंज करते, देन फिर अपने सॉल्यूशंस को निकालते, ठीक है। तो यहाँ पे हमने चेंज करने की जरूरत नहीं है, जो वैल्यू है उसे हम डायरेक्टली यहाँ पे पुट करेंगे। तो distance equal to speed into time होता है। स्पीड का वैल्यू कितना दिया गया है, अट्ठाईस पॉइंट पाँच किलोमीटर पर आवर, तो इसे हम लिखेंगे किलोमीटर पर आवर, ठीक है, फिर इंटू लिखेंगे और टाइम कितना दिया गया है, तीन आवर अड़तालीस मिनट, ठीक है। तो आप इसको लिख सकते हैं थ्री होल अड़तालीस बटे साठ, ऐसा लिख सकते हैं। तो थ्री होल क्या लिखेंगे, थ्री होल अड़तालीस बटे साठ, ठीक है। तो तीन होल अड़तालीस बटे साठ, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, ए, काट सकते हैं चार और ये पाँच से, ठीक है। तो ये क्या हो गया, थ्री होल फोर बटे फाइव, तो ये हो गया फाइव, फाइव थ्री फिफ्टीन और पंद्रह चार उन्नीस बटे पाँच, ठीक है। तो ये आपका उन्नीस बटे पाँच हो गया। तो यहाँ पे हम लिखेंगे उन्नीस बटे पाँच, डायरेक्टली अब लिख देते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है, समझ में आ गया होगा आपको। हमने क्या किया यहाँ पे तीन आवर अड़तालीस मिनट को हमने घंटा में चेंज कर दिया, ठीक है। तो आप इसको आवर में चेंज कर दीजिएगा तो आपको वैल्यू मिलेगा उन्नीस बटे पाँच आवर, ठीक है। तो अब इसे हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे तो आवर से तो आवर कट जाएगा, तो ये वैल्यू हो जाएगा अट्ठाईस पॉइंट पाँच गुने उन्नीस बटे पाँच इतना किलोमीटर, ठीक है। तो इसे सॉल्व कीजिएगा, आपको वैल्यू मिलेगा कितना, तो आपको वैल्यू मिलेगा एक सौ आठ पॉइंट तीन किलोमीटर। आंसर मैच करेंगे एक सौ आठ पॉइंट तीन kilometre, option number C is the correct answer, ठीक है। तो इस तरीके से क्या करना है, आपको इस क्वेश्चन को बनाना है। सिंपल क्वेश्चन था यहाँ पे, distance equal to speed into time का फॉर्मूला लगाना था और यहाँ पे यूनिट का थोड़ा सा ध्यान रखना था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की ओर। नंबर फिफ्थ में लिखा जा रहा है कि A and B together lent rupees three three six four, ठीक है, at five percent compound interest, ठीक है। ए और बी मिलकर तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपया पाँच परसेंट वार्षिक दर पे चक्रवृद्धि ब्याज पर दिया है, ठीक है। उन्होंने क्या किया, कंपाउंड इंटरेस्ट पे तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपया को पाँच परसेंट के कंपाउंड इंटरेस्ट पे उन्होंने दिया। The amount A gets at the end of three year is the same as B gets at the end of five year. जो अमाउंट ऑफ ए यानी ए जो तीन ईयर के तीसरे ईयर के बाद, मतलब तीन साल के बाद जो अमाउंट ए गेन करेगा वो इक्वल होता है कितने, पाँच साल के बाद जो अमाउंट बी गेन करेगा उसके, ठीक है। तो कहा जा रहा है कि ए का share, the share of A in the principal amount is, तो अच्छा आपको कहा जा रहा है कि ए का शेयर प्रिंसिपल अमाउंट में कितना होगा, यानी कहने का मतलब ए कितना रुपया दिया होगा, ठीक है, आपसे यह पूछा जा रहा है। देखिए क्वेश्चन को समझिएगा, क्वेश्चन में सिंपल सा यही है कि ए और बी क्या किया, तीन हज़ार तीन सौ छत्तीस चौंसठ रुपया को वो क्या किया, पाँच परसेंट की कंपाउंड इंटरेस्ट पे दिया, ठीक है। क्वेश्चन में फिर कहा जा रहा है कि जो ए का जो अमाउंट होगा, यानी ए का जो टोटल अमाउंट होगा, यानी उसका प्रिंसिपल प्लस उसका इंटरेस्ट मिला के तीन साल में वह बराबर हो जाता है बी के principal plus amount, sorry principal plus interest मिला के पाँच साल के, ठीक है। तो सिंपल से कह सकते हैं कि अमाउंट ऑफ ए तीन साल में जो होगा वो बराबर होगा amount of B in five year, ठीक है, पाँच सालों में। तो आपको यहाँ से पूछा जा रहा है कि ए जो होगा प्रिंसिपल अमाउंट में कितना शेयरिंग किया होगा, यानी वो कितना रुपया इंटरेस्ट पर ए दिया होगा, ठीक है। तो सबसे पहले कंपाउंड इंटरेस्ट कहा जा रहा है कि अगर तीन साल में ए का कंपाउंड इंटरेस्ट, सॉरी तीन साल में ए का अमाउंट बराबर हो जा रहा है पाँच साल में बी के अमाउंट के, तो हम कैसे निकालेंगे। तो देखिए हम मानते हैं कि ये जो है वो कितना एक सौ रुपया प्रिंसिपल पे लगाया होगा, यानी एक सौ रुपया क्या क्या होगा, वो लगाया होगा, प्रिंसिपल अमाउंट उसका एक सौ रुपया होगा। तो आपने पढ़ा होगा कि सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, वो कितना होता है आपका, वो आपका एस आई का फॉर्मूला पढ़ा होगा, principal into one plus rate upon hundred to the power क्या है आपका टाइम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स गुने वन प्लस रेट क्या है पाँच बटे सौ और उस पर पावर क्या होता है समय होता है, तो समय क्या है आपका तीन है। ये तीन किसके लिए, ये हमने ए के लिए लगाया। और ये जो आपका इंटरेस्ट हो रहा है, ये कंपाउंड इंटरेस्ट जो हो रहा है वो क्या होगा आपका बराबर हो रहा है किसके, ये बराबर हो रहा है आपके पाँच साल के, किसके, पाँच साल के आपके जो कह सकते हैं कि बी के सिंपल इंटरेस्ट के, ठीक है, तो कंपाउंड इंटरेस्ट के। तो यहाँ पे हम लिखेंगे अमाउंट के बराबर हो रहा है, क्यों नहीं ये इंटरेस्ट के बराबर नहीं हो रहा है, अमाउंट के बराबर हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, ठीक है, तो ये किसके बराबर हो जाएगा आपके बी के जो आपके इंटरेस्ट होंगे, यानी बी का जो अमाउंट होगा पाँच सालों में उसके बराबर होगा। तो बी का अमाउंट कैसे निकलेगा, तो जैसे आपको पता है कि जैसे आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा कि अमाउंट इज इक्वल होता है principal into one plus rate upon hundred to the power क्या होता है टाइम होता है, ठीक है, या फिर कह सकते हैं उस पर पावर क्या होता है एन होता है, एन क्या है नंबर ऑफ इसके टाइम होते हैं, ठीक है, नंबर ऑफ टाइम पीरियड जितना समय लगा वो होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर एक्स रुपया अगर मानते हैं, हमने माना है कि एक्स रुपया अगर ए ने लगाया है तो बी कितना लगाया होगा, तो तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ में से एक्स को घटा देंगे तो वही हमारा बी लगाया होगा, तो बी का प्रिंसिपल कितना हो जाएगा तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ माइनस एक्स, ठीक है। ये तो समझ में आ गया आपको हमने ये कैसे लिखा। तो सिंपल सा बात है कि अगर x amount x x principal अगर होगा ए का तो बी का प्रिंसिपल कितना होगा तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ में से एक्स को घटा लेंगे तो वही हमारा बी का प्रिंसिपल निकल जाएगा। इंटू में क्या होगा आपका वन, ये प्रिंसिपल हो गया, और साथ ही में इसका जो फॉर्मूला होता है वन प्लस रेट कितना है इसके लिए भी पाँच परसेंट है, उस पर पावर क्या हो जाएगा पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए इसे क्या करेंगे, इसे हम अब सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे हम इसे सॉल्व करने वाले हैं, तो इसे सॉल्व करने के बाद हमें वैल्यू क्या मिलेगा, ठीक है। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इसे सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले इसको सॉल्व करने का आसान तरीका क्या होगा, हमें वो उसको फाइंड करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं कि ये जो एक्स है आप इस पूरे टर्म को क्या कर सकते हैं, इस पे से डिवाइड दे सकते हैं। तो यहाँ पे हमने डिवाइड दिया तो ये हो जाएगा आपका three three six four minus x, और ये टर्म सेम है और ये भी टर्म्स क्या है सेम है, सिर्फ क्या है यहाँ पे पाँच और यहाँ पे तीन है, तो ये क्या हो जाएगा आपका पावर घट जाएगा। तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा आपका one plus five upon hundred और उस पर पावर क्या हो जाएगा आपका पाँच में से तीन गया तो दो हो जाएगा, ठीक है। ये इस प्रकार से हो जाएगा, ठीक है। देन फिर हम क्या करेंगे, देन फिर इसको हम सॉल्व करेंगे, तो ये आपका फाइव टू जा टेन यानी ट्वेंटी हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी यानी three three six four minus x और इंटू में ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी और उसका क्या है आपका होल स्क्वायर है, ठीक है। तो यहाँ पे इसे हम सॉल्व करेंगे, इसे सॉल्व करने के बाद हमें वैल्यू क्या मिलेगा, तो यहाँ पे हमें एक्स का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमने एक्स का वैल्यू फाइंड किया है, तो यहाँ से एक्स का वैल्यू मिल जा रहा है आपको रुपीज़ वन सेवन सिक्स फोर, ठीक है। आप यहाँ पे सॉल्व कर लीजिएगा, आपको यहाँ पे एक्स का वैल्यू मिल जाएगा। कितना मिलेगा rupees one seven six four यानी सत्रह सौ चौंसठ रुपया जो होगा वो ए क्या होगा आपके प्रिंसिपल के अमाउंट के तौर पर वो उस, उस जो ब्याज लगाया है उसमें वह दिया होगा। तो उसी प्रकार से आपको बी का पूछा तो आप क्या करते, तो तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ में से आप ए के अमाउंट को प्रिंसिपल अमाउंट को घटा लेते, वो क्या हो जाता आपका बी का प्रिंसिपल अमाउंट हो जाता, ठीक है।
इस तरीके से क्या करना है, इस क्वेश्चन को बनाना है। देख सकते हैं दो से तीन लाइन के अंदर ये क्वेश्चन बना है। कैलकुलेशन की टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि एग्जामिनेशन में जब भी कैलकुलेशन दिया जाएगा तो वहाँ पे आपको कैलकुलेशन ज़्यादा टफ नहीं दिया जाएगा, ठीक है। हमने यहाँ पे कैलकुलेशन करके रखा है, सो इस कारण से हमने डायरेक्टली लिख दिया है। कैलकुलेशन करेंगे तो समय ज़्यादा लंबा खींचता है, सो इस कारण से हमने कैलकुलेशन को अवॉइड किया है, ठीक है। चलिए कैलकुलेशन आप खुद से कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स। यहाँ पे सिक्स में लिखा जा रहा है कि यदि यानी if zero point one three divided P square is equal to thirteen, तो पी का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो पी का वैल्यू क्या होगा, तो जीरो पॉइंट वन थ्री और डिवाइड क्या है पी स्क्वायर, यानी कहने का मतलब नीचे है P square is equal to क्या है तेरह के बराबर है। तो यहाँ से जीरो हट पॉइंट हट जाएगा तो नीचे डबल जीरो हो जाएगा, ये तेरह से तेरह कट जाएगा। पी स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका, ये पी स्क्वायर का वैल्यू आपका हो जाएगा वन अपॉन हंड्रेड, ठीक है। तो पी स्क्वायर का वैल्यू आपका हो गया वन अपॉन हंड्रेड, तो यहाँ से पी का वैल्यू कितना हो जाएगा root under one upon hundred, तो इसका वैल्यू निकालिएगा तो क्या हो जाएगा वन अपॉन टेन हो जाएगा, यानी जीरो पॉइंट वन हो जाएगा। पी का वैल्यू कितना आ गया जीरो पॉइंट वन हो गया। ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं next question number twenty sorry seven की ओर। सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा गया है कि if x square equal to root under sixteen root under sixteen root under sixteen up to infinity तक, तो आपको एक्स का वैल्यू बताना है, ठीक है। तो आप इसका वैल्यू कैसे फाइंड कीजिएगा, तो आप क्या कीजिए, दोनों साइड जो आपके ये वैल्यू दिए गए हैं, ठीक है, दोनों साइड जो आपको वैल्यू दिया गया है, आप खुद से सोच सकते हैं इस क्वेश्चन को बनाने का तरीका, ठीक है। आप इस क्वेश्चन को खुद से बनाने का तरीका सोच सकते हैं कि ये कैसे बनेगा, ठीक है। तो देखिए, ठीक है, तो इसको कैसे बनाएंगे हम, तो यहाँ पे लिखा गया है कि if x square equal to root under sixteen root under sixteen root under sixteen up to infinity तक, then the value of x, x का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो देखिएगा, समझिएगा बात को कि यहाँ पे अगर आपको क्वेश्चन अगर दिया जाता है इस प्रकार से कि एक्स इज इक्वल टू अगर दिया जाता है root under a root under a root under a root under a up to कहाँ तक, इन्फिनिटी तक, ठीक है। तो अगर इस प्रकार से मान लेते हैं दिया जाता तो आप क्या कर सकते थे कि यहाँ पे अगर हम स्क्वायरिंग करते तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाता है, ए हो जाता, और यहाँ पे क्या होता है, एक तो ये रूट, समझिएगा कि ये रूट तो आपको क्या हो जाता है आपका हट जाता है, ये रूट आपका हट जाता है और इसको यहाँ पे हट के क्या होता है यहाँ पे ए हो जाता है और यहाँ पे इतना बड़ा वैल्यू बच जाता। तो देख सकते हैं कि अगर इन्फिनिटी में से अगर इतने छोटे वाले वैल्यू को अगर एक वैल्यू में से हटा भी दे तब भी क्या हो जाएगा हमारा ये एक्स के ही बराबर होगा। तो यहाँ से कहने का मतलब है कि यहाँ पे हो जाएगा आपका ए इंटू एक्स, तो एक्स से एक्स कट जाता, वैल्यू हो जाता आपका ए के बराबर। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि अगर आपका वैल्यू इस प्रकार से दिया रहे और तो यहाँ पे आपको वैल्यू इतने वाले वैल्यू का क्या आता है, वैल्यू आपका ए के बराबर आ जाता है, ठीक है। यानी इस पूरे वाले वैल्यू का मान क्या होता है, ए के बराबर आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या, क्या करेगा, हम ए को सिक्सटीन मानते हैं, सिक्सटीन को क्या करते हैं, अगर हम ए मानते हैं तो यह हमारा एक्स स्क्वायर इक्वल टू किसके बराबर हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा आपका ए के बराबर, यानी कहने का मतलब ये आपका सिक्सटीन के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा आपका फोर के बराबर हो जाएगा। तो आंसर मैच कर लेंगे, option number A is the correct answer. तो इस तरीके से क्या करते हैं, इस क्वेश्चन को बना सकते हैं, ठीक है। चलिए, किसी को डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, नेक्स्ट आने वाले वीडियोज़ में आपके सारे डाउट्स का जवाब जरूर दिया जाएगा। बढ़ते क्वेश्चन नंबर एट्थ की ओर। नंबर एट्थ में लिखा जा रहा है कि cos eighty degree upon sine ten degree, आपको वैल्यू बताना है cos eighty degree upon sine ten degree plus cos fifty nine degree into cosec thirty one degree, ठीक है। इसका वैल्यू क्या होगा, तो देखिए कॉस एटी डिग्री लिखा है ना, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, आप इसको लिख सकते हैं साइन नाइन्टी माइनस टेन, ठीक है। साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है आपका, साइन नाइन्टी माइनस थीटा होता है आपका कॉस थीटा, ठीक है। साइन नाइन्टी माइनस थीटा आपका कॉस थीटा होता है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, कॉस एटी डिग्री के बराबर हो जाएगा, ठीक है, कॉस एटी डिग्री के बराबर आपका हो जाएगा। तो एक और काम कर सकते हैं आप, इसको ऐसा ना लिख के थोड़ा सा थोड़ा सा बदल के लिखिएगा, ठीक है। देखिए कैसे, हम यहाँ पे कॉस एटी डिग्री है ना, तो हम इसको लिखेंगे कॉस नाइन्टी माइनस टेन, यानी कॉस नाइन नब्बे में से दस को घटा लेंगे तो एटी आ जाएगा, तो कॉस एटी डिग्री आपका हो जाएगा। नीचे क्या हो जाएगा, साइन आपका टेन डिग्री हो जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पे क्या है, कॉस फिफ्टी नाइन है ना, तो आप इसको लिख सकते हैं कॉस में नाइन्टी में से क्या कीजिए, इकतीस को घटाइए तो आपको कितने मिल जाएगा, फिफ्टी नाइन मिल जाएगा, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, कॉसेक थर्टी वन डिग्री, समझ रहे हैं। अब आपने पढ़ा होगा कि साइन नाइन्टी माइनस थीटा और कॉस नाइन्टी माइनस थीटा का फॉर्मूला, जैसे यहाँ पे आपने पढ़ा होगा कि क्वाड्रेंट में first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant में, पहले क्वाड्रेंट में सभी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। सेकेंड क्वाड्रेंट में आपका साइन थीटा और क्या होता है आपका कॉसेक थीटा, ये क्या होता है, पॉजिटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में टेन थीटा और आपका क्या होता है, कॉट थीटा, यह दोनों पॉजिटिव होते हैं। और फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका कॉस थीटा और आपका क्या होता है, सेक थीटा, ये क्या होते हैं आपके पॉजिटिव होते हैं। बाद बाकी सभी जो ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म होंगे वो क्या होते हैं, निगेटिव होते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको साइन नाइन्टी माइनस थीटा है, साइन नाइन्टी यहाँ पे होता है और इसमें क्या करेंगे, उसमें से माइनस, ये आपका नाइन्टी डिग्री का वैल्यू होता है और इसमें से माइनस करेंगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में चले जाएंगे, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होगा आपका सभी वैल्यू क्या होंगे आपके पॉजिटिव होंगे। तो कॉस में से नाइन्टी माइनस थीटा करेंगे तो कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या हो जाएगा आपका, साइन थीटा हो जाएगा, यानी साइन टेन डिग्री हो जाएगा। अब याद रखिएगा कि नाइन्टी के मल्टीपल में जो भी वैल्यू रहेंगे वहाँ पे आपका साइन का कॉस होता है और सेक का क्या होता है, कॉसेक होता है, या फिर कॉसेक का सेक होता है, इस प्रकार से, ठीक है। टेन का कॉट होता है या फिर कॉट का टेन होता है, ठीक है। कब होता है, जब आपके नाइन्टी का मल्टीपल रहेंगे तब। अगर एक सौ अस्सी का मल्टीपल आता है तो कोई भी वैल्यू चेंज नहीं होते हैं, सिंपल साइन को देखा जाता है कि किस पॉइंट में जा रहा है, उस पॉइंट के अनुसार उसके सिर्फ साइन को दे दिए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे साइन नाइन्टी माइनस थीटा ये फर्स्ट पॉइंट में जा रहा है और नाइन्टी है तो नाइन्टी के मल्टीपल में है, तो ये क्या हो जाएगा आपका कॉस साइन में बदल जाएगा। और फिर क्या होगा, इसके लिए जो साइन यूज किया जाएगा क्या होगा, वो आपका टेन डिग्री होगा और प्लस में रहेगा, क्यों, क्योंकि फर्स्ट पॉइंट में ये चला गया है। नेक्स्ट नीचे भी क्या है आपका साइन टेन डिग्री हो जाएगा, प्लस में क्या है कॉस नाइन्टी माइनस थर्टी वन, तो कॉस नाइन्टी माइनस थर्टी वन क्या हो जाएगा, फिर से साइन थर्टी वन हो जाएगा और यहाँ पे क्या है कॉसेक थर्टी वन, ठीक है। तो ये आपका वैल्यू कट जाएगा, यहाँ पे वन हो जाएगा कट के, फिर क्या हो जाएगा साइन थर्टी वन और कॉसेक थर्टी वन, ये क्या होगा आपका वन के बराबर होता है, तो ये भी क्या हो जाएगा वन के बराबर हो जाएगा, ठीक है। ये भी कट के वन हो गया और ये भी आपका वन हो गया, तो वन प्लस वन कितना होता है आपका टू होता है। तो आंसर मैच करेंगे option number D is the correct answer, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन था, बस यहाँ पे एक फंडा लगाना था कॉस नाइन्टी माइनस थीटा का, प्लस माइनस का फंडा था बस, दूसरा कुछ नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन में लिखा जा रहा है कि find x if A B is secant and B Q is tangent to circle. आपको एक्स का वैल्यू निकालना है, यदि ए बी क्या है आपको एक सेकेंट है और बी क्यू क्या है आपका टेंजेंट है किसी सर्कल पर। इस क्वेश्चन में शायद कुछ प्रॉब्लम है क्या, एक सेकेंड देखते हैं, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन में क्या है कि ये एक्स के बारे में बताया नहीं जा रहा है कि ये एक्स क्या है, सो क्या है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा इनकरेक्ट है तो इसको सुधार दिया जाएगा, देन फिर इसको आपको बताएंगे, ठीक है। तब तक इस क्वेश्चन को रहने देते हैं क्योंकि यहाँ पे एक्स के बारे में कुछ क्लियर करके बताया ही नहीं है कि एक्स क्या है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा इनकरेक्ट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को बाद में देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेंथ। यहाँ पे लिखा जा रहा है कि sec theta plus tan theta is equal to two, तो आपको वैल्यू ऑफ सेक थीटा का वैल्यू बताना है, यानी सेक एक्स का वैल्यू क्या होगा। आपने पढ़ा होगा फार्मूला आपने आइडेंटिटी जब पढ़ा होगा तो वहाँ पे पढ़ा होगा कि sec square x minus tan square x is equal to two, ठीक है। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं इसको a square minus b square पे ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी sec x minus tan x और इंटू में सेक एक्स प्लस में tan x is equal to two, ठीक है। तो आपको sec x plus tan x का वैल्यू टू के बराबर दिया गया है, तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, टू लिख सकते हैं। सॉरी, यहाँ टू नहीं होता है, ये क्या होता है, वन होता है, हमने गलती लिख दिया यहाँ पे। ये क्या होता है आपका वन के बराबर होता है। तो यहाँ पे हमने इसके जगह पे हम क्या लिखेंगे, इसके जगह पे हम यहाँ पे यहाँ से टू लिख सकते हैं। तो ये आपका हो गया sec x minus tan x is equal to one by two, ठीक है। और आपको क्या पता है, और आपको पता है कि सेक एक्स प्लस में tan x is equal to कितना है आपको, ये आपका टू के बराबर दिया गया है। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, सेक एक्स का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। कैसे फाइंड करेंगे, तो यहाँ पे माइनस लिखेंगे, यहाँ, यहाँ पे क्या लिखेंगे, एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे सीधे सिंपली क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है। सीधे सिंपली ऐड कर देंगे तो टेन से टेन कट जाएगा और ये टू सेक एक्स हो जाएगा is equal to one by two plus two. तो वन बाई टू प्लस टू कितना होता है आपका, फाइव बाई टू, ठीक है। तो यहाँ से आप सेक एक्स का वैल्यू फाइंड कीजिएगा तो क्या निकलेगा आपका, फाइव बाई फोर निकल जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर, सॉरी इसका आंसर क्या है, question option number D is the correct answer, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, चलिए ये क्या था आपका लास्ट क्वेश्चन था। दस क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ सिर्फ एक प्रॉब्लम था, इस क्वेश्चन नंबर में ही क्या है, थोड़ा सा इनकरेक्ट है। क्वेश्चन क्या है, एक्चुअल में इनकरेक्ट नहीं कह सकते हैं, इसे कह सकते हैं कि इनकम्प्लीट क्वेश्चन है। यहाँ पे कुछ और भी दिए जाने चाहिए अच्छे से, तभी हम एक्स का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता ही नहीं कि एक्स है क्या, तो हम फाइंड क्या करें, ठीक है। तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपको और भी नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट्स के साथ। तो किसी प्रकार का डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। पीडीएफ के लिए हमने आपको बता दिया कि कहाँ से आपको पीडीएफ डाउनलोड करने हैं। तो thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।